हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाया हूँ Sum और Difference of two Cubes, यानी कि Factorization में अगर हम दो नंबर्स के क्यूब का फॉर्मूला अप्लाई करें तो हम कैसे अप्लाई करेंगे। ये इस सीरीज़ का एट्थ सीक्वेंस का एट्थ पार्ट है। तो चलिए देखते हैं a cube plus b cube और a cube minus b cube का पहले फॉर्मूला क्या होता है और कैसे हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं फिर a cube plus b cube का फॉर्मूला है क्या। A cube plus b cube का फॉर्मूला होता है a plus b a square plus b square minus a b. अब इसको याद करने का एक तरीका है, देखिए अगर पहले प्लस आ रहा है तो पहले यहाँ पे प्लस आएगा और लास्ट में माइनस आ जाएगा। ठीक है, ये इसका फॉर्मूला है। और a cube minus b cube का होगा a minus b then a square plus b square plus a b. देखिए अगर पहले प्लस है तो पहले प्लस आएगा और लास्ट में माइनस आएगा, पहले माइनस है तो पहले माइनस आएगा और यहाँ प्लस आ जाएगा। कोई इस फॉर्मूले को इस टाइप से भी लिखता है, अगर आपको इस तरीके में प्रॉब्लम है तो बुक में ये फॉर्मूला ऐसे भी लिखा हुआ है, ए प्लस बी, ठीक है, a square minus a b plus b square. Sorry मेरा पेन खत्म हो गया है। ठीक है, ये इसको ऐसे भी लिखा हुआ है a square minus a b plus b square, तो उसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे ऐसे लिख लें या ऐसे लिख लें, दोनों एक ही चीज़ है। ठीक है, और ये ऐसे दिया हुआ है a minus b a square plus a b plus b square. ठीक है, तो ये इसका फॉर्मूला, ये दोनों एक ही चीज़ है, आप ऐसे लिख लें या ऐसे लिख लें, बात एक ही है। ठीक है, अब देख लेते हैं a cube plus b cube और a cube minus b cube, ये दो फॉर्मूला हैं, लेकिन कुछ लोग ए प्लस बी के होल क्यूब और इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं। देखिए ये पूरे टर्म का क्यूब है, ये इन, ये पूरे टर्म का क्यूब है, ये इंडिविजुअल टर्म का क्यूब है, ये भी यहाँ इंडिविजुअल टर्म का क्यूब है। अगर ए माइनस बी का होल क्यूब कहूँगा तो वो ये नहीं होगा, वो हो जाएगा हमारे पास a cube plus b cube plus three a b bracket start a plus b. ठीक है, ये a cube plus b cube का है और ए क्यूब, ठीक है, सॉरी ए क्यूब माइनस, अगर मैं इसको प्लस कह लूँ एक मिनट के लिए, ठीक है, अगर मैं इसको प्लस कहूँ तो ये इसका है, अगर मैं माइनस कहूँ, ठीक है, अगर मैं माइनस कहूँ तो सारे माइनस हो जाएंगे, a cube minus b cube minus three a b bracket start a minus b. ठीक है, ये तो इंडिविजुअल टर्म का क्यूब है, इंडिविजुअल टर्म का क्यूब है, ये पूरे का क्यूब है, ये पूरे का क्यूब है, यहाँ ध्यान देख लीजिए, ये पूरे का क्यूब है, ये इंडिविजुअल टर्म्स का क्यूब है। तो चलिए फिर इसी पे बेस कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, हम इसको कैसे अप्लाई करेंगे। देखिए ये है eight x cube plus y cube, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, मैं इसको टू का क्यूब बना लेता हूँ। देखिए कैसे लिख रहा हूँ, two into two into two, पहले फैक्टर कर लीजिए अगर डाउट है किसी को, तो ये हो गया x cube plus y cube. अब आप इसको कैसे लिखेंगे, देखिए अब आप इसको लिख सकते हैं, देखिए टू एक्स का होल क्यूब, अगर आप इसको ओपन करेंगे तो आपको यही टर्म मिलेगा, plus y cube, ठीक है। अब ये आपके पास क्या हो गया, इसको मैं ए सपोज कर लेता हूँ, ठीक है। इस पूरे टर्म को क्या सपोज कर लेता हूँ, लेट ए, ठीक है, ये ए क्यूब हो गया, और इसको क्या सपोज कर लेता हूँ, बी, ठीक हो गया, इसको मैंने बी सपोज कर लिया। तो ये किस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, देखिए a cube plus b cube. तो फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, बिना फॉर्मूले के नहीं होगा। ए प्लस बी, फिर a square plus b square minus a b, ठीक है। पहले प्लस है तो पहले प्लस आएगा और लास्ट में माइनस आएगा। अब आपको क्या करना है, ए की और बी की वैल्यू इस इक्वेशन में पुटअप कर देनी है। तो ए की वैल्यू कितनी है ये, बी की वैल्यू क्या है ये, तो रख, रख दीजिए फिर इक्वेशन में। तो आपके पास क्या आ गया, देखिए आपके पास आ गया ए की वैल्यू है आपके पास टू एक्स प्लस वाई, और ए, देखिए ए की वैल्यू कितनी है, टू एक्स का होल स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, यानी कि ये रहा माइनस ए बी, ए कितना है आपके पास टू एक्स इंटू वाई, ठीक है। तो अब आप इसको एक स्टेप और सॉल्व कर लीजिए, two x plus y, two का स्क्वायर कितना हो गया four x square plus y square minus two x y, ठीक है। अब देख लेते हैं इसको और कर लेते हैं, फिर एक क्वेश्चन कर लेते हैं आपके सामने। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये है आपके पास सिक्सटी फोर एक्स क्यूब, तो सिक्सटी फोर किसका हो जाएगा, four into four into four, ठीक है, फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, ये हो गया एक्स क्यूब। अगर किसी को फैक्टर करने नहीं आते हो तो वो ऐसे भी इसके फैक्टर कर सकता है, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास प्लस वन, ठीक है। अब देखिए इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको लिखूंगा फोर एक्स का होल क्यूब, ठीक है, क्योंकि अगर फोर को थ्री टाइम मल्टीप्लाई करूँगा तो यही आएगा, ठीक है, four into four into four. और यहाँ पे मैं किसी वन का क्यूब लिखूँ तो वन को आप कितने भी टाइम मल्टीप्लाई कीजिए, इट मीन्स वन। देखिए ये कन्वर्ट हो गया सीधे a cube plus b cube में। तो देखिए a cube plus b cube का फॉर्मूला अप्लाई करिए, a plus b then a square plus b square minus a b, ठीक है। अगर पहले प्लस है तो पहले प्लस आ जाएगा और लास्ट में क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा। तो ए की वैल्यू आपके पास कितनी है यहाँ पे, देखिए फोर एक्स, और बी की वैल्यू कितनी है वन, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा फोर एक्स प्लस वन, फिर क्या आ जाएगा फोर एक्स का स्क्वायर प्लस वन का square minus four x into b की वैल्यू कितना है वन, ये ए की और ये बी की। तो आपके पास कितना आ गया four x plus one, then four four जा sixteen x square plus one minus four x, ये इसका आंसर है। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। ये है आपके पास, देखिए पहले इसको मैं क्यूब के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता हूँ। मैं इसको लिखता हूँ एक्स स्क्वायर की पावर थ्री। देखिए अगर इसको आप बाहर टू और अंदर थ्री करेंगे तो मुझे क्यूब में कन्वर्ट करना है, स्क्वायर में कन्वर्ट नहीं करना। मैं यहाँ टू और यहाँ थ्री नहीं लिख सकता हूँ, अभी मुझे क्यूब में कन्वर्ट करना है, तो मैं थ्री को बाहर लिखूंगा, थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा। और देखिए ये होता है असल में सेवन का, seven into seven into seven करेंगे तो आपको इतना ही मिलेगा। प्लस यहाँ भी वही देखिए seven into seven into seven upon ये कितना आ गया, देखिए वही एक्स स्क्वायर का whole cube, ठीक है। तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, देखिए फिर एक्स स्क्वायर अपॉन सेवन का होल क्यूब प्लस ये कितना हो गया सेवन अपॉन एक्स स्क्वायर का होल क्यूब। तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया, A cube plus B cube में, ठीक है। A cube plus B cube में कन्वर्ट कर दिया, तो ए की वैल्यू, अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, A plus B then A square plus B square minus A B. तो पहले प्लस है तो पहले प्लस आ जाएगा और लास्ट में माइनस आ जाएगा। तो ए की पूरी वैल्यू ये है और बी की पूरी वैल्यू ये है, क्यूब हटा के, ठीक है। तो रख दीजिए फिर आपके पास कितना आ गया, x square upon seven plus seven upon x square, और फिर क्या आ गया, ए की वैल्यू कितनी है, एक्स स्क्वायर अपॉन सेवन का होल स्क्वायर प्लस बी की वैल्यू कितनी है, सेवन अपॉन एक्स स्क्वायर का whole square minus A B. A कितना है आपके पास, ए कितना है आपके पास एक्स स्क्वायर अपॉन सेवन, ठीक है, और बी कितना है सेवन अपॉन एक्स स्क्वायर। देखिए ये टर्म से ये कैंसिल हो जाएगा, ये टर्म से ये कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास क्या आंसर आएगा, देखिए x square upon seven plus seven upon x square, और ये आपके पास आ गया एक्स का स्क्वायर कितना हो गया, इसको इससे मल्टीप्लाई कीजिए कितना हो जाएगा x to the power four upon कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, सेवन का स्क्वायर कितना होता है seven into seven forty nine, plus ये कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और x to the power four minus one, ठीक है। ये आपके पास इसका आंसर हो गया। अब देखते हैं ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं फिर एक बार। ये वाले क्वेश्चन में क्या कह रहा है, x square plus x to the power five, तो एक्स स्क्वायर तो ऐसे ही रहा, ठीक है, और इसको मैं कैसे लिखूंगा ज़रा ध्यान से देखिएगा। इसको मैं लिख सकता हूँ one two three four five, देखिए ऐसे आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखिए एक्स स्क्वायर, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ x square into x cube, क्योंकि मैंने एक्स स्क्वायर को कॉमन लेना है बाहर, इसलिए मैंने लिखा। मैं डायरेक्ट भी लिख सकता था आपके लिए, लेकिन मैंने एक स्टेप और इसको छोटा करने के लिए ऐसा लिखा है। तो एक्स स्क्वायर को आप कॉमन ले लीजिए, आपके पास ब्रैकेट में क्या बचा वन प्लस एक्स क्यूब, ठीक है। तो आप इसको a cube plus b cube में कन्वर्ट कर लें, एक्स ये हो गया एक्स स्क्वायर, ये कितना हो गया आपके पास वन का क्यूब प्लस एक्स का क्यूब, ठीक है। A cube plus b cube में आप इसे कन्वर्ट कर लीजिए तो आपके पास क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर तो ऐसे ही आ गया, ये a plus b, a cube plus b cube में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा वन ए का क्यूब प्लस बी का क्यूब, ठीक है। तो a cube plus b cube का फॉर्मूला अप्लाई करिए, ए प्लस बी वही a square plus b square minus a b, जैसे ऊपर करा था, अब वैल्यू पुटअप कर दीजिए तो आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर। अब देखिए ए की वैल्यू कितनी है one, one plus x, then a square यानी कि वन का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि एक्स का square minus a b one into x, ठीक हो गया। ये कितना हो गया x square one plus x then one plus x का square x square minus one x या एक्स लिख लीजिए, ठीक है। ये देख लेते हैं उसके बाद ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन किसका हो गया, थ्री का हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, और ये कितना हो गया x cube y cube minus eight. तो देख लेते हैं फिर इसको आप कैसे लिख सकते हैं, थ्री एक्स वाई का होल क्यूब ऐसे लिख सकते हैं, माइनस इसे क्या लिख सकते हैं टू का क्यूब। अब देखिए यहाँ ए क्यूब माइनस आ रहा है, a cube minus b cube का लगेगा, a cube minus b cube. तो a cube minus b cube का क्या होता है, पहले माइनस है तो पहले माइनस आ जाएगा और बाद में क्या आ जाएगा प्लस आ जाएगा। ये हो गया a square plus b square प्लस ए बी। तो वैल्यू पुटअप करिए, ए की पूरी वैल्यू क्या है, ये है, बी की पूरी वैल्यू क्या है, खाली टू है, तो रख दीजिए, फिर कितना हो गया three x y minus two, ठीक है, और वे कितना आ गया, ए का स्क्वायर यानी कि थ्री एक्स वाई का whole square plus B square कितना हो गया, टू का square minus sorry plus A B, A B कितना हो गया थ्री एक्स वाई और ये कितना हो गया इंटू टू। तो आपके पास क्या आ गया, देखिए यहाँ पे आ गया three x y minus two into कितना आ गया nine x square y square, ठीक है, प्लस कितना हो गया फोर प्लस कितना हो गया सिक्स एक्स वाई, ठीक है, ये आपके पास आंसर है इसका। इसके बाद देख लेते हैं, चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, देख लेते हैं ये वाला part A cube plus B cube वाला और ए प्लस बी वाला। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करूँगा, यहाँ A cube plus B cube, इनमें दो सेप, आप सेपरेटिंग द टर्म से कर सकते हैं इसको। देखिए A cube plus B cube का फॉर्मूला खोल दीजिए, ए प्लस बी, फिर क्या आ गया आपके पास A square plus B square और माइनस ए बी, ठीक है, ये एज इट इज़ ही रहेगा ए प्लस बी, ठीक है। ए प्लस बी यहाँ से क्या कर लीजिए आप कॉमन ले लीजिए, तो ए प्लस बी आपके पास कॉमन आ गया, विद इन ब्रैकेट क्या बचेगा A square plus B square minus A B plus one. तो ये इसका क्या है आंसर है। देखते हैं इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये वाला, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। चलिए यहाँ पे टू को आप ब्रेक कर लीजिए वन प्लस वन में, ठीक है, तो ये क्या हो गया देखिए x cube plus x plus one plus one, ठीक है, इसको और इसको एक साथ सेपरेट कर लीजिए, इसको इसको एक साथ सेपरेट कर लीजिए, तो ये क्या आ गया आपके पास एक्स क्यूब प्लस वन और ये कितना आ गया प्लस एक्स प्लस वन, ठीक है। अब इसे A cube plus B cube में ओपन करिए, ये हो गया x plus one x square plus one minus one into x, ठीक है, और ये क्या रहा आपके पास एक्स प्लस वन ऐसे ही रहा, एक्स प्लस वन को आप कॉपी कर लीजिए, ये आ गया आपके पास एक्स प्लस वन और आपके पास क्या आ गया x square plus one minus x plus one, जहाँ पे कुछ नहीं बचेगा वहाँ पे वन बचेगा, ठीक है, और ये क्या आ गया एक्स प्लस वन, तो आपके पास ये कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर वन और वन को ऐड कर दीजिए टू माइनस एक्स, ठीक है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये वाला, ये वाला देख लेते हैं। देखिए इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा, इसको थोड़ा सा ट्रिक से करना पड़ेगा, ये लिखना पड़ेगा ए स्क्वायर की होल क्यूब, यहाँ पे लिखना पड़ेगा बी स्क्वायर का होल क्यूब, ठीक है। ए क्यूब और बी क्यूब में आप कन्वर्ट कर लीजिए, तो ये आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस, देखिए ए ए सॉरी ये A cube plus B cube का फॉर्मूला यहाँ पे आप पहले अप्लाई कर लें, ठीक है। तो ये क्या हो जाता है देखिए ये, ये ए है ये बी है, यहाँ पे माइनस आएगा प्लस नहीं आएगा, मैंने गलती से लिख दिया, तो ये हो गया A minus B then A square plus B square plus A B, पहले माइनस बाद में प्लस, तो रख दीजिए ए की वैल्यू, ए की वैल्यू क्या है आपके पास ये है, ए की वैल्यू ये है, तो ये आ गया ए स्क्वायर कितना आ गया माइनस बी स्क्वायर, फिर क्या आ गया ए स्क्वायर का whole square plus B square का होल स्क्वायर और फिर क्या आ गया प्लस A square B square. देखिए ये a plus b a minus b में टूट सकता है, तो इसको लिख लीजिए ए प्लस बी और ए माइनस बी। ये आ गया आपके पास ए, इसका मल्टीप्लाई कर दिए a to the power four plus b to the power four plus a square b square, ये इसका सॉल्यूशन है। ठीक है, चलिए एक लास्ट पार्ट का हिंट मैं आपको दे देता हूँ कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ से आप टू कॉमन ले लीजिए, देखिए टू कॉमन लेंगे तो ये बच जाएगा आपके पास वन ट्वेंटी फाइव। अगर किसी को डाउट हो तो ऐसे लिख सकता है two into one twenty five a plus a minus b का होल क्यूब प्लस टू। देखिए मैंने इसमें से टू कॉमन ले लिया है तो आपके पास यही तो टर्म बचेगा, ठीक हो गया, प्लस वन। ठीक है, अब देखिए आप इसको कैसे लिखेंगे, ये हो गया five into five into five, ये हो गया ए माइनस बी का होल क्यूब प्लस वन का क्यूब। ठीक है, अब देखिए मैं इसको कैसे लिखूंगा, फाइव ए माइनस बी का होल क्यूब और प्लस का वन, इसका वन का क्यूब। तो ये आपके पास फिर वैसे ही आप फॉर्मूला अप्लाई कर लीजिए, a cube plus b cube, ये तो आप अप्लाई कर ही सकते हैं। ठीक है, तो ए की वैल्यू पूरी ये है, बी की वैल्यू ये है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thank you.